नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel Prince Education Point पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एसएससी जीडी नोटिफिकेशन आप सभी का जारी हो चुका है। दोस्तों जो नोटिफिकेशन आप सभी का दिसंबर में जारी होना था, फाइनली 27 अक्टूबर सन 2022 को वो नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। दोस्तों इसके बारे में हम डिटेल में जानने वाले हैं, इसकी वैकेंसी कितनी होने वाली है टोटल बात करेंगे, इसके एप्लीकेशन फीस क्या होगी, age limit आपकी कब से काउंट होने वाली है, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होने वाला है, एग्जाम पैटर्न में क्या चेंज किया गया है, इसके एप्लीकेशन फॉर्म कब से लेके कब तक आप लोग भर पाओगे, यानी कि सब कुछ हम डिटेल में इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो प्लीज़ आप वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, जिससे कि आपके सारे डाउट्स इस वीडियो में कवर हो पाएँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, अगर आप इसी तरह की वीडियो पाना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन बटन प्रेस करें, ताकि मैं जब भी कोई आगे वीडियो लेके आऊँ आपको तुरंत अपडेट मिले। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। सबसे पहले दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, देखिए ये है आप सभी के सामने ऑफिशियल वेबसाइट और आप देख लीजिए ये है आप सभी का ऑफिशियल नोटिफिकेशन। ठीक है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए जो भी जानकारी देता हूँ एकदम ऑथेंटिक जानकारी देता हूँ। हालांकि पहले कुछ टाइम पहले एक नोटिफिकेशन जारी किया गया था जो कि फेक फेक नोटिस था, इसलिए मैंने उस पर कोई वीडियो नहीं बनाया था, क्योंकि देखिए फेक नोटिफिकेशन वायरल होते रहते हैं तो उनको लेकर मैं उसका ज़्यादा ध्यान नहीं देता हूँ। तो देख सकते हैं जो भी जानकारी देता हूँ एकदम ऑथेंटिक जानकारी देता हूँ। अब इस बात कर लेते हैं नोटिफिकेशन के बारे में कंप्लीट डिटेल में, ठीक है ना। सबसे पहले मैं आपके एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में आपको बता देता हूँ। देखिए एप्लीकेशन फॉर्म ऑलरेडी आपके स्टार्ट हो चुके हैं। ठीक है भाई, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं एप्लीकेशन फॉर्म आपके स्टार्ट हो चुके हैं। ये है आप सभी का एसएससी जीडी का ऑफिशियल नोटिफिकेशन। ठीक है, अब बात करते हैं एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में। तो एप्लीकेशन फॉर्म जो है 27 अक्टूबर सन 2022 से आपके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं और 30 नवंबर सन 2022 तक आप इसमें आवेदन कर पाओगे। ठीक है, ये नोट डेट आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है, ये डेट आप सभी को दिखाई दे रही होगी। इसका पेमेंट करने के लिए यहाँ पे आपको एक दो दिन एक्स्ट्रा दिए जाते हैं, तो पेमेंट के लिए यहाँ पे दिया गया है एक तारीख तक आप लोग पेमेंट कर पाओगे। ठीक है, अगर आप ऑफलाइन पेमेंट करोगे तो यहाँ पे उसके बाद एक एक दिन और एक्स्ट्रा दिया जाता है, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। ठीक है, अब मैं बात करता हूँ इसके एग्जामिनेशन के बारे में। आपका एग्जामिनेशन जो शेड्यूल किया गया है, हालांकि पिछला जो आपका बताया गया था कि आपका नोटिफिकेशन में जो आपका सभी वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी होता है, उसमें बताया गया था कि आपकी वैकेंसी का जो नोटिफिकेशन है वो आपका यानी कि एग्जाम जो है आपका मार्च और अप्रैल में लिया जा सकता है, लेकिन अब जो है आपका एग्जाम जो होने वाला है वो आपका जनवरी सन दो हज़ार तेईस में आप सभी का एग्जाम लेने वाले हैं। ठीक है, तो आप लोग देख सकते हैं। ठीक है, आगे हम बात कर लेते हैं इसके बारे में और क्या क्या जानकारी है सब कुछ डिटेल में हम बात करेंगे। ठीक है, इसकी वैकेंसी, इसके सैलरी के बारे में आप सभी को पहले मैं आपको बता देता हूँ। देखिए जो सैलरी जो होने वाली है वो आपकी पे, आप तो देख सकते हैं पे लेवल वन के अकॉर्डिंग आपको सैलरी मिलेगी, जिसमें आपको अठारह हज़ार से लेके छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये तक आपको सैलरी इसमें मिलने वाली है। ठीक है भाई, बात करेंगे एनसीबी की जो पोस्ट है। ठीक है, एनसीबी की पोस्ट के लिए अलग से यहाँ पे सैलरी रखी गई है, जो कि लेवल थ्री के अकॉर्डिंग आपको मिलेगी सैलरी इक्कीस हज़ार सात सौ लेके उनहत्तर हज़ार सौ रुपये तक आप इसमें पेमेंट मिलने वाला है। बात बात करना चाहूँगा देखिए इसमें वैकेंसी को लेके, तो टोटल जो आपकी वैकेंसी रहने वाली है वो बीएसएफ में यहाँ पे सबसे ज़्यादा वैकेंसी दिखाई गई है, वो आपकी वैकेंसी रहने वाली है दस हज़ार चार सौ सत्तानवे वैकेंसी आपकी बीएसएफ में है और सीआईएसएफ में केवल हंड्रेड पोस्ट हैं।
और सीआरपीएफ में बात करें तो आठ हज़ार नौ सौ ग्यारह वैकेंसी इसमें रहने वाली हैं। अब बात करें देखिएगा आपकी एसएसबी में तो एक हज़ार दो सौ चौरासी वैकेंसी रहने वाली हैं। और बात करना चाहेंगे आपके आईटीबीपी में, आईटीबीपी में एक हज़ार छः सौ तेरह वैकेंसी हैं। और आगे बात करूं असम राइफल में तो असम राइफल में आपकी एक हज़ार छः सौ सत्तानवे वैकेंसी हैं। और एसएसएफ में बात करें तो एक केवल वन हंड्रेड थ्री वैकेंसी हैं। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करूँ तो देखिए यहाँ पे चौबीस हज़ार दो सौ पाँच यहाँ पे वैकेंसी रहेंगी। बाकी अगर मैं एनसीबी की वैकेंसी को टोटल मिला के बात करूँ तो एनसीजीबी की जो टोटल पोस्ट है वन सिक्सटी फोर वैकेंसी है। मीन्स टोटल अगर हम नंबर ऑफ पोस्ट के बारे में बात करें चौबीस हज़ार तीन सौ उनहत्तर वैकेंसी यहाँ पे आपकी रखी गई हैं, जो कि सभी कैटेगरी के लिए डिवाइडेड हैं। एक बार आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, जिस भी कैटेगरी से आप लोग बिलोंग करते हैं उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, जिससे आपको ये पता चल पाए कि आप किस कैटेगरी से हैं और आपकी कैटेगरी में किस पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसी रहने वाली है। ठीक है भाई, आगे हम बात कर लेते हैं आप सभी के लिए और क्या क्या जानकारी है। जो मेन मेन पॉइंट है मैं आपको सभी बताना चाहूँगा। age limit के बारे में मैं आप सभी को बता लेता हूँ। देखिए age limit जो आपकी होनी चाहिए वो अठारह साल से लेके और तेईस साल तक का कैंडिडेट इसमें आवेदन कर सकता है, ऑल ओवर इंडिया से मेल हो या फीमेल। ठीक है भाई, आगे बात करना चाहूँगा। देखिए आपकी age limit जो काउंट की जानी है वो आप लोग देख सकते हैं, एक जनवरी सन दो हज़ार तेईस से आपकी age limit जो है काउंट की जाएगी। दोस्तों आप लोग इस चीज़ को नोटिस कर लीजिएगा, ठीक है। ये आपका बहुत बड़ा बदलाव आपको देखने को मिला है इस वैकेंसी में। आगे मैं बात करना चाहूँगा आपकी डीओबी कितने से कितने के बीच में होनी चाहिए, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। एक यानी कि दो जनवरी 2000 से लेके आपकी डीओबी एक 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 जनवरी 2005 के बीच में अगर आपकी डीओबी आती है तो कैंडिडेट आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। ठीक है भाई, समझ चुके होंगे। आगे बात करना चाहेंगे जो भी कैंडिडेट अगर रिलैक्सेशन कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, ये जो केट थी वो आपकी एज थी वो आपकी जनरल जनरल कैटेगरी के लिए थी। अब मैं बात करना चाहूँगा जो रिलैक्सेशन कैटेगरी से एस सी एस टी से आते हैं उनकी पाँच साल की छूट दी जाएगी। ओबीसी वालों के लिए तीन साल की छूट दी जाती है और एक्स सर्विस मैन के लिए भी तीन साल की छूट दी जाती है। ठीक है भाई, आगे बात करना चाहेंगे और क्या क्या डिटेल्स हैं जो कि मैं आपको बताना चाहूँगा। आगे मेन मेन जानकारी मैं आप सभी को देने वाला हूँ, क्योंकि नोटिफिकेशन आप सभी जानते होंगे बहुत लंबा नोटिफिकेशन है, इसमें केवल 55 पेज आपको मिलने वाले हैं। तो देखिए बहुत बड़ा नोटिफिकेशन आप सभी के सामने है ये, ठीक है ना। अब मेन मेन बात है मैं आप सभी को बता देता हूँ आगे क्या क्या जानकारी होनी चाहिए। ये देखिएगा, ये है आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशंस को लेके भी आपके माइंड में डाउट होगा कि मैंने एजुकेशन क्वालिफिकेशन अभी ज़रा रिजल्ट नहीं आया ऐसा कुछ। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो कंप्लीट होना हो जानी चाहिए वो आपकी एक एक सन दो हज़ार तेईस को आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन कंप्लीट हो जानी चाहिए। मीन्स इससे पहले आपका रिजल्ट आ जाना चाहिए। अगर आपका अभी तक रिजल्ट नहीं आया है तो आप इसमें आवेदन कर नहीं कर पाओगे। ठीक है, एजुकेशन क्वालिफिकेशंस मैं आपको बता देता हूँ, ऑल ओवर इंडिया से अगर आपने मैट्रिकुलेशन पास कर रखा है, मीन्स टेंथ पास कर रखा है तो आप इसमें आवेदन कर पाओगे। ठीक है, ऑल ओवर इंडिया से किसी भी बोर्ड से, किसी भी यूनिवर्सिटी से, कहीं से भी आपने कर रखा है तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। आगे मैं बात करना चाहूँगा जिन भी कैंडिडेट ने एनसीसी कर रखी है उन कैंडिडेट के लिए यहाँ पे थोड़ा मार्जिन मिलने वाला है, मीन्स नंबर मिलने वाले हैं। अगर आपके पास सी सर्टिफिकेट है तो आपको पाँच परसेंट नंबर मिलेंगे, अगर आपके पास बी सर्टिफिकेट है तो आपको तीन परसेंट नंबर मिलेंगे, अगर अब आपके पास ए सर्टिफिकेट है तो आपको दो परसेंट नंबर यहाँ पे मिलने वाले हैं। ठीक है भाई, आगे बात करना चाहेंगे आप सभी के हाँ, फ़ोटो को लेके आपके माइंड में डाउट होगा तो कि फ़ोटो कैसा होना चाहिए, तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। सिंपल फ़ोटो होना चाहिए। देखिए आपको साइज भी यहाँ पे दे रखा है कि बीस के बी से लेके पचास के बी के बीच में आपका फोटोग्राफ होना चाहिए, ठीक है भाई। और साइज आपको लोग यहाँ पे देख सकते हैं साढ़े तीन से लेके साढ़े चार का आपका साइज होना चाहिए, ठीक है भाई। ये हो गया आपका साइज। लास्ट डेट आपको पता है कि यानी कि लास्ट डेट जो आपकी रहने वाली है वो आपकी तीस नवंबर सन दो हज़ार बाईस रहने वाली है। एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में बात करना चाहूँगा। देखिए अगर आप जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और मेल कैंडिडेट हैं तो आपको सौ रुपये आपको पेमेंट करना होगा, ठीक है भाई, सौ रुपये आपको पेमेंट करना है। बाकी अगर आप एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं तो आपको कोई भी पेमेंट आपको नहीं करना है, ठीक है भाई। और फीमेल अगर कोई कैंडिडेट है तो ऑल ओवर इंडिया से कोई भी जनरल कैटेगरी से हो या किसी भी कैटेगरी से है, उनको भी आपको पेमेंट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है भाई। आगे बात करना चाहेंगे आप सभी के लिए एग्जामिनेशन सेंटर आप लोग जानते होंगे। देखिए जिस भी रीजन में आप लोग अप्लाई करेंगे उसी रीजन में आपको, यानी कि मान लो आप सेंट्रल में अप्लाई करते हैं जो कि आपका उत्तर प्रदेश और बिहार राज्य आता है, तो आपको ये सेंटर मिलने वाले हैं जहाँ पे आप लोग अपना एग्जामिनेशन दे पाओगे, ठीक है भाई। आगे बात करना चाहेंगे, देखिए ये सिलेक्शन का मतलब नहीं है, ये केवल है कि आपको एग्जामिनेशन दे पाएंगे आप लोग यहाँ पे, ठीक है। सिलेक्शन तो आपको ऑल ओवर इंडिया में कहीं भी दिया जा सकता है, ये लोग आप जानते हैं, ठीक है भाई। स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन ये थोड़ा सा आपको चेंज किया गया है, तो इसके बारे में आपको बता देता हूँ। इस बार जो नोटिफिकेशन में चेंज किया गया है, देखिए पहले नहीं था, आप लोग जानते हैं कि आपका नोटिफिकेशन में जो सबसे बड़ा चेंज यहाँ पे आपको देखने को मिला है कि आपकी यानी कि टोटल जो आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे अस्सी क्वेश्चन पूछे जाने हैं, बाकी इसमें एक जो क्वेश्चन होगा वो दो नंबर का रहने वाला है, ठीक है भाई। आगे मैं बात करना चाहूँगा, देखिए इसमें अस्सी क्वेश्चन कहाँ कहाँ से पूछे जाएंगे। अगर आप जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के बारे में बात करें तो टोटल आपके बीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे और चालीस नंबर के रहेंगे, ठीक है भाई। आगे मैं बात करना चाहूँगा आपके, देखिएगा आगे कौन सी है, जनरल अवेयरनेस के बारे में बात करें तो आपके बीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, बीस नंबर के, चालीस नंबर के रहेंगे आपके। एक क्वेश्चन दो नंबर का है तो उसी हिसाब से आप लोग लगा लीजिएगा। अगर मैं बात करूं एलिमेंट्री मैथमेटिक्स की तो बीस क्वेश्चन रहेंगे, चालीस नंबर के पूछे जाएंगे। आगे बात करना चाहूँगा, देखिए हिंदी या इंग्लिश कोई भी आप एक लैंग्वेज आप लोग अपना सेलेक्ट कर सकते हैं, जो लैंग्वेज पे आपकी अच्छी पकड़ है, जिस भी लैंग्वेज में आप लोग अपना एग्जाम देना चाहते हैं, ठीक है भाई। आप हिंदी या इंग्लिश कोई भी एक लैंग्वेज अपना सेलेक्ट कर सकते हैं, जो लैंग्वेज आप पे आती है उसी लैंग्वेज में आप लोग अपना एग्जाम दे पाओगे, ठीक है भाई। यहाँ पे आप लोग बीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, चालीस नंबर के आपके रहने वाले हैं, ठीक है भाई। अब जो टाइमिंग इसमें दिया गया है, टाइमिंग पहले वन यानी कि नाइन्टी मिनट्स मिलता था, लेकिन इस बार जो है केवल सिक्सटी मिनट यहाँ पे आपको टाइमिंग दिया गया है। और टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने हैं आपके, यानी अस्सी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, साठ नंबर का आपका, साठ मिनट का आपका पेपर होने वाला है। नेगेटिव मार्किंग आप लोग देख सकते हैं जीरो पॉइंट फाइव जीरो की है, जिनकी फाइव जीरो की आपकी नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे रखी गई है। जीरो पॉइंट फाइव जीरो की मतलब वही है कि आपका वन बाई फोर की ही नेगेटिव मार्किंग है। ये मत सोचिएगा कि अलग से कुछ है, क्योंकि आपको पता है कि एक क्वेश्चन इस बार दो नंबर का रखा गया है तो आप लोग इसका रखेंगे तो वन बाई फोर कितना होगा, जीरो पॉइंट फाइव जीरो, ठीक है। क्लियर हो गया आप सभी के डाउट। आगे बात करना चाहूँगा, एग्जामिनेशन आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, कंप्यूटर पे आपका एग्जामिनेशन होने वाला है, ठीक है भाई। इसका यानी कि सिलेबस आप लोग देखना चाहें तो सिलेबस आप नोटिफिकेशन देख सकते हैं। बाकी आपको मैं डिटेल सिलेबस के रिगार्डिंग अगला वीडियो में आपको लेके आने वाला हूँ, उसको आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। जैसे आपको ये पेपर क्लियर क्वालिफाई हो जाएगा तो आपका पी एस टी होने वाला है। पी एस टी में क्या क्या होगा ये भी मैं आप सभी को बताने वाला हूँ।
पीईटी पीएसटी के बारे में बात करें तो देखिए सबसे पहले आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे आपकी रनिंग होने वाली है। रनिंग जो होगी आपकी पाँच किलोमीटर की रनिंग कराई जाएगी। मेल कैंडिडेट के लिए चौबीस मिनट में आपको कवर करनी है और फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो आपके वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर की रनिंग होगी जो कि साढ़े आठ मिनट में आपको कवर करनी होगी। ठीक है भाई, आगे बात करना चाहेंगे, देखिए आपको यहाँ पे क्या क्या दे रखा है। आ, ये देख सकते हैं कुछ ऐसा क्राइटेरिया यहाँ पे रखा गया है जो कि आपको यानी कि लद्दाख यानी कि कुछ कैटेगरी होती हैं जो रिजर्वेशन कैटेगरी होती हैं तो उनके लिए यहाँ पे कुछ छूट है, तो उसके लिए यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। बाकी जनरल कैंडिडेट के लिए तो यह सेम यही रहने वाला है, ठीक है, जो मैंने आपको बताया अभी, ठीक है। आगे बात करना चाहेंगे, देखिएगा आपकी हाइट को लेकर डाउट होगा सबसे बड़ा, तो हाइट मैं आपको बता देता हूँ, हाइट जो होनी चाहिए वो आपके 170 सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए। जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस और एससी कैटेगरी से अगर आप बिलोंग करते हैं तो आपकी हाइट इतनी होनी चाहिए मेल कैंडिडेट के लिए, ठीक है। अगर मैं फीमेल कैंडिडेट के लिए बात करूं, general, OBC, EWS female candidate हैं और आप एससी कैटेगरी से भी बिलोंग करते हैं तो आपकी हाइट जो है फीमेल की एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए, ठीक है भाई। और जो भी कैंडिडेट मान लो रिलैक्सेशन कैटेगरी से बिलोंग करते हैं या फिर एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, अगर आप मेल हैं तो आपकी एक सौ बासठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए, अगर आप फीमेल हैं तो एक सौ पचास सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए, ठीक है। अगर आप देखिए यहाँ पे आपका नॉर्थ ईस्ट से बिलोंग करते हैं तो यहाँ पे आपका कुछ यहाँ पे और एक सौ सत्तावन दिया गया है और फीमेल के लिए एक सौ सैंतालीस पॉइंट पाँच दिया गया है, ठीक है। यानी कि ऑल शेड्यूल ट्राइब जो अपने लेफ्ट विंग यानी कि वो होते हैं उनके लिए एक सौ साठ सेंटीमीटर और फीमेल के लिए एक सौ सत्ताईस पॉइंट पाँच सेंटीमीटर, ठीक है। और जो है यानी कि यहाँ पे दिखा गया है कि यानी कि कश्मीर से और हिमाचल प्रदेश से, लद्दाख से बिलोंग करते हैं, उनकी जो हाइट होनी चाहिए मेल कैंडिडेट की एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, फीमेल की एक सौ पचपन सेंटीमीटर, ठीक है भाई। और जो नॉर्थ ईस्ट से बिलोंग करते हैं, मणिपुर, मेघालय, सिक्किम वगैरह से और यहाँ से बिलोंग करते हैं तो उनके लिए जो हाइट होनी चाहिए मेल के लिए one sixty two point five centimetre और फीमेल के लिए one fifty two point five centimetre आपकी हाइट होनी चाहिए, ठीक है। ये था आपका कंप्लीट प्रोसेस जो कि मैंने आपको बताया। अब मैं आपको चेस्ट मेजरमेंट के बारे में बता देता हूँ। आपका मिनिमम चेस्ट जो होनी चाहिए मेल कैंडिडेट का वो अस्सी सेंटीमीटर होना चाहिए और पाँच पाँच सेंटीमीटर यहाँ पे फुलाव मांगा गया, मीन्स एट्टी फाइव तक आपका चेस्ट होना चा, हो जाना चाहिए, ठीक है भाई। और फीमेल का कोई भी चेस्ट मेजरमेंट नहीं होता, इस चीज़ को आप लोग पहले ही जान लीजिएगा। बाकी और आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं वेट जो है आपकी हाइट के अकॉर्डिंग और एज के अकॉर्डिंग आपका वेट जो है यानी कि मेजरमेंट किया जाता है, ठीक है भाई। और क्या क्या जानकारी है मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए जो भी मेन मेन पॉइंट है मैं आपको सारे बता देता हूँ। बाकी आप लोग एक बार नोटिफिकेशन जरूर रीड आउट करिएगा जो कि आप लोग जानते होंगे, ठीक है भाई। जो भी प्रेफरेंस आप लोग डालोगे उसी के अकॉर्डिंग आपको यानी कि नंबर के हिसाब से आपको यानी कि नौकरी जॉब मिलेगी, जो आप लोग जानते होंगे। एनसीसी सर्टिफिकेट के बारे में मैंने आपको पहले बता ही दिया है। इसका सिलेक्शन प्रोसेस आप लोग जानते हैं कि पहले आपको फॉर्म फिलअप करना है, उसके बाद आपका एडमिट कार्ड आएगा। एडमिट कार्ड आने के बाद आपका सीबीटी बेस्ड एग्जाम होगा जो कि दिसंबर जनवरी में आपका एग्जाम होने वाला है। उसके बाद आपका देखिए क्या होगा कि आपका पीईटी पीएसटी होने वाला, अगर आप क्वालिफाई कर जाओगे उसके बाद आपका मेडिकल होगा, बस बाकी और कुछ भी नहीं है। इसी तरह का आप लोग देख सकते हैं। फोटो का ध्यान रखेंगे, फोटो पे कोई भी डेट या कुछ ऐसा नहीं होना चाहिए। यहाँ पे सिंपली तरीके से दिखाया गया, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। देखिए नोटिफिकेशन बहुत बड़ा है, आप लोग देखेंगे। देखिए नोटिफिकेशन आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। जो फॉर्म जो मैं जो आपको फोटो अपलोड करना है वो इस तरीके का फोटोग्राफ आप सभी का होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि इसमें सारा कुछ एकदम क्लियर दिखाई दे रहा है, ठीक है। इस तरीके का फोटोग्राफ आपका नहीं होना चाहिए, ऐसा भी नहीं होना चाहिए, इसमें कैप वगैरह भी अलाउड नहीं है, ठीक है भाई। ब्लर नहीं होना चाहिए आपका, डार्क नहीं होना चाहिए इस तरीके से।
या फिर आपका चश्मा वगैरह कुछ भी अलाउड नहीं है, जो कि आप लोग देख सकते हैं कि उल्टा आपने फ़ोटो लगा दिया या चश्मा है पहन रखा आपने तब भी वहाँ पे अलाउड नहीं है। तो इस चीज़ का आपकी नज़र एकदम सीधी नहीं है या फ़ोटो छोटा है तो इस तरीके के फ़ोटो वहाँ पे अलाउड नहीं है। जो फ़ोटो मैंने आपको बताया है सिंपली इस तरीके का फ़ोटो आपको अपलोड करना है। डेट वेट का कोई चक्कर नहीं है, साइज़ का ध्यान रखेंगे और एकदम क्लियर फोटो होना चाहिए और लेटेस्ट फोटो होना चाहिए, ठीक है भाई। क्लियर इसी तरह से आप लोग देख सकते हैं। बाकी आपको नोटिफिकेशन एक बार जरूर पढ़ लेना चाहिए। नोटिफिकेशन आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे भी मिल जाएगा और हमारे टेलीग्राम चैनल पे भी ये नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। नोटिफिकेशन आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे हाँ SSC GD new recruitment notification out जो कि आप लोग देख सकते हैं। नोटिफिकेशन को डाउनलोड करेंगे, ओपन करेंगे, आपको सामने नोटिफिकेशन आ जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आप लोग नोटिफिकेशन एक बार रीड कर लीजिएगा। बाकी डिटेल वीडियो मैंने आपके इसके बारे में बना दिया है और आपने देख भी लिया है। अब आपका कोई डाउट नहीं होना चाहिए और फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में पूछ लो, मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा। बाकी वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर करें सभी दोस्तों में और कमेंट करके जो बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आपको सच में वीडियो हेल्पफुल लगी हो, अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन बटन प्रेस करें ताकि मैं जब भी कोई आगे वीडियो लेके आऊँ आपको तुरंत अपडेट मिले। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।